जाहीं दोस्तों, मेरा नाम है सुफ्यान और स्वागता सुभी का Tech Airlines के एक नए विसोड में सबसे पहला अपडेट आ रहा है Samsung के Unpacked Event के तरफ से चलो Samsung के Unpacked Event के बहुती कड़क हाइलाइट सेता हूँ सबसे पहले Samsung Galaxy Z Fold 5 लाँच हो गया है ये रहे सारे Specifications, Price और Details देखो यार अभी जितने भी प्रोड़क्ट Samsung लाँच किया है वो Global Markets में लाँच किया है US, UK, Europe, समझ गया है तो अभी Indian Market को भी वो cover नहीं किया है Indian prices जैसे वो unveil करेगा मैं आपको बता दूँगा इसके पाद Z Flip 5 के भी informations अब तक तक आप देख चुके होगे देखो यार बस मैं यही कहना चाहता हूँ Z Fold 5, Z Flip 5 जादा बड़े अपग्रेटमेंट्स लेकर नहीं आए अगर Z Fold 4 और Z Flip 4 से compare करोगे तो Z Flip 5 में केवल cover display आ गया बहुत ही बड़ा वाला जाद तर जितने भी dynamics हैं स्पसिफिकेशन से हैं वो काफी कुछ सथ तक resemble कर रहे हैं previous generation के foldable और flippable से खेर आगे बड़ते हैं Samsung Galaxy Tab S9 series के तीनों tablets launch हो गए Samsung Galaxy Tab S9, S9 Plus और S9 Ultra और भी दो tablets आएंगे FE series के अंदर में वो बाद भी आएंगे इस साल के end में जब Samsung का fan edition वाला event होगा Samsung Galaxy S23 fan edition launch होगा तो उसके साथ दो tablets भी launch होगे Samsung Galaxy Tab S9 FE, S9 FE Plus देखो यार मैं इतना बात चीज़ इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको tablets के सारे specifications दिखा सबो तो अब तक तो आप specifications देख चुके होगे मैं जैसे वादा किया था आपको तीनो tablets के पूरे specifications और prices दिखा दिया फिर उसके पास Samsung Galaxy Watch 6 और Watch 6 Classic ये दो बहुती कड़क वाले smart watches लाँच होए है rotating dial के साथ है बाई जो भी बंदा इसको खरीदेगा न अगर वो Ben 10 का fan होगा तो Omnitrix वाला app ज़रूर इसके इंस्टाल करेगा Omnitrix बनाने के कोशिश कर रहे है भाई डाइल घुम सकता यार सोच कर देखो इसने महंगी smart watch में डाइल घुमाने माला feature दे दिया है पंदे तो literally बहुत ही जादा खुद को खुसकितमत समझेंगे भाई काश यार मेरे पास इतने पैसे होते हैं मैं खरी सकता watch 6 को सही बता रहो मजा आ जाता वो भी क्या सपना था यार Omnitrix को ठीक है चलो यार इतने ही highlights से जतने भी information से सब के सब बदा दिया मैं आप बताओ आप कौन से product को लेकर excited हुए मैं watch 6 को यार सच बोलू तो IQZ7 Pro ये smart phone अगस्त के first week क्यास पास इंडिया में launch हो जाएगा पच्चीज अरुपे क्यास पास इसका price होगा इसके सारे specifications आ चुके स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ देख लो यार आपको याद होगा मैं आपको करोडों साल पहले बताए था IQZ7 Pro Geekbench पे पकड़ा गया है स्पेसिफिकेशन बहुत नहीं क्या सकते हो 99.99% मैच कर जा रहे हैं Vivo S17E से ये phone कुछी महीनों पहले launch होगा था चाइना में तो यार स्पेसिफिकेशन का अच्छ है 25 रुपे क्यास पास launch होगा तो ये बवाल phone होगा ठीक है बहुत ही must value देगा OPPO का एक unknown smartphone है जो टैना सटिफिकेशन बे पकड़ा गया है लेकिन फोटो देखके ऐसा लग रहा है ये Realme 11 Pro Series के smartphone का ही कह सकते हो कि rebranded version हो सकता है पतलब कि उससे काफी कुछ तक match कर देगा ये जानते हो ना OPPO Realme OnePlus चचेरे चचेरे भाई है तो अपने ही चीजों को वो इस्तमाल करते रहते है तो कुछ हो सकता है क्योंकि भाई camera housing का style match कर रहा है 11 Pro Series के phone से देख सकते हो तो कुछ भी possible है कुछ पता चलता है इस phone के बारे बताऊंगा मैं वैसे एक छोटा सा request है एक छोटा सा help चाहिए आप लोगों का जो बंदे help कर सकते यार मैं उनी से कहा रहा हूँ इस वीडियो को description में एक link है मेरे दूसरे चैनल का आयरें सुफ्यान का आप जाके उसको subscribe कर लो यार पूरी वाद सुनो यार मुझे ना बस 100 subscriber बढ़वाने है इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ ना क्योंकि अगर 1000 से नीचे चला गया चैनल का subscriber count तो यार वापस से monetization feature छीन लिया जाएगा मेरे से ठीक है ना अब देखो यार हर माइने के end में Google क्या करता है YouTube channels के जो bot accounts होते हैं unused accounts होते हैं subscribers होते हैं उनको clear कर देता है तो अगर ऐसा हुआ तो यार हो सकता है 1000 से नीचे में चला जाओ क्योंकि काफी करीब पे हूँ 1020 subscriber है something तो जागे आप थोड़ो सा subscribe कर लो जिससे मैं बचा रहा हूँ ठीक है ना इसी वज़े से ऐसा मैं बोल रहा हूँ तो हो सके तो यार help ज़रूर से कर देना तो confusion clear हो गया मेरे भाई एक अगस को Redmi 12 4G के साथ Redmi 12 5G भी launch हो रहा है ये दोनों फोन से एक साथ launch हो जाएंगे और अगर आपको नहीं पता है तो Redmi Note 12R चाइना में launch हो था फिर वो इंडिया में आएगा Redmi 12 5G के नाम से फिर Poco भी rebrand करेगा Poco M6 Pro 5G के नाम से 14,000 रुपए के आसपास प्राइस दोगा ये सब मैं आपको बता चुका हूँ तो यार ये फोन आ रहा है एक तारीको और ये काफी अच्छा फोन होगा अगर आपका बजट 14,000 रुपए के आसपास है या 5G फोन अच्छा वाला ढूंड रहे हो तो इसके तरफ देख सकते हो अगर मेरे को ठीक से याद है OPPO अभी तक अपने कोई भी टैबलेट को इंडिया में launch नहीं किया है अपने ब्रैंडिंग के अंदर में अगर मेरे को ठीक से याद है तो अगर मैं गलत हो रहा हूँ तो कमेंट करके मुझे साही कर दीजएगा ठीक है तो यार OPPO Pad Air 2 ये जो टैबलेट है ये बहुत ही जल्द चैना में launch होगा और ये टैबलेट इंडिया में भी launch होगा देखो यार हम सब लोग जानते है हमारे मादो सेट सर Realme और Realme Global के President रह चुके है लेकिन अब वो Honor India के CEO बनेंगे Head बनेंगे तो यार उनके अलावा Realme के 15 से भी जादा Employees है बदलब कि जो अच्छे खाफे post को सम्हालते थे Realme के वो भी अब Honor India में आ चुके है वहाँ पर job कर रहे है मादो सेट सर के साथ जो काफी interesting बात है आप मुझे comment करके बताना आप कितने excited हो Honor phones के लिए मैं अगर सच बोलू तो मैं बिल्कुल भी excited नहीं हूँ मुझे यार भरोसा नहीं है Honor के उपर देखो मैं जो भी मेरा Real Opinion था मैंने बताया ठीक है मुझे कई न कई ऐसा लगता है और साइध ऐसा है भी कि Huawei से connection है Honor का ठीक है तेखो यार Honor के flexi phones को हुआ वे rebrand मारता रहता है ठीक है और magic OS ये भी तो आप जानती हो यार तो इसी वज़े से इतना विश्वास नहीं Honor के उपर सच कह रहा हूँ यार लगता है काल पे भईया को बिल्कुल भी बरदाश्ट नहीं हो रहा है मेरा patent है वगरा वगरा मैं आपको बता चुका हूँ पुराने tech news को देख लीजेगा तो यार आज क्या बापता है Tecno Poha 5 series के phones आ रहे हैं और Tecno Poha 5 series के पीछे भाई आपको बहुत ही अच्छा light देखने को मिलेगा वो phones देखने में तने अच्छे लग रहे हैं ना यार दिल खुश हो जा रहा है और देख सकते हो किस तरी के से nothing troll मा रहा है गुरू देख लो यार यार सही बता रहा हूँ competition ना यार बहुत अच्छा चीज होता है बहुत अच्छा चीज होता है देखे मैंने कहा था ना जो vivo v29 series के smartphones का trailer आया था उसमें दो phone को slow किया गया था एक vivo v29 pro था दूसरा जो था सब उसको vivo v29 कर रहे थे लेकिन मैंने कहा था वो vivo v29 e हो सकता है ने तो vivo v29 light हो सकता है लेकिन यार जो original वाला vivo v29 है मैंने कहा था vivo s17 का वो rebranded version होगा देख लो ऐसा दिखाई देता है ऐसे specs है ठीक है तो आज यार vivo v29 गूगल पे console listing में पकड़ा गया है snapdragon 720 8g plus है 8g RAM Android 13 है वो सब चीजों को छोड़ो specifications तो match करेंगे ही करेंगे लेकिन photo भी सामने आ चुका है और भाई ये वह photo है जो vivo s17 का है तो बात समझे vivo s17 vivo v29 बनेगा vivo s17 pro vivo v29 pro बनेगा जैसे कि हर बार परंपरा प्रतिष्ठा अनुशाषन फॉलो करते वे vivo आया है अगर आप उन लोगों में से हो जो chat gpt नाम के चिडिया के बार में सब कुछ जानते हो लेकिन आज तक कभी try कर नहीं पाए मैं जानता हो यार problems इतने सारे हो गए हैं कि chat gpt को जाधा धर बंदे try करी नहीं पाए तो tension मतलो google play store पे जाओ chat gpt सर्च करो chat gpt का official app अवेलबल हो चुका Android के लिए install मारो try करना तो कर लो लेकिन आपको एक pro tip देना चाहता हूँ आप google bar को यूज करना सीखो google bar जाके google पे सर्च करो google bar को यूज करो वो आपको latest informations देगा chat gpt 2021 तक का ही data दे सकता है लेकिन google bar जो data चाहिए आपको वो data देगा उपर से वो google का product है तो उस पे भरोसा भी कर सकते हो आप अपने वाइसे यार टेक्नों 5 सीरिस के स्मार्टफोन का बात निकल गया है तो इंफिनिक्स GT10 Pro इस स्मार्टफोन के लाइव इमेजेस में आपको दिखा रहा हूँ इतम कड़क High Quality में फोन देखने में काफी बवाल लग रहा है भाई मानना पड़ेगा design wise कोई कभी नहीं छोड़ा Infinix light day white day भी बहुत अच्छी लग रही है और भाई ऐसा लग रहा है कि ये phone बहुत ही महंगा है एक gaming smartphone है 50-60 रुपएगा लेकिन देखने में बहुत अच्छा लग रहा है और आप जानकर हैरान हो जाओगे ये smartphone 20,000 रुपए के आसपास होगा आ यार 20,000 रुपए के आसपास यहीं इंफ्रमेशन सा रहे है सारे details आपको screen पे देखा रहा हूँ देख लो इसका pre-order भी चालू होने वाला है जातक पर को date ठीक से याद है 3 अगस्त को सुबा 12 बजे flip card पे चले जाना अगर pre-order करना चाहते हो तो तो यार कैसा लगा आप comment करके अपने opinion जाड़ो यार जुल्दी से मैं जानना चाहता हूँ वैसे यार update का बात निकल गया है तो One UI 6.0 का beta version का update सुरू होने वाला है तो यार अगर आप try करना चाहते हो तो बिलकुल भी try मत करना beta version है Samsung के बहुत सारे smart phones Wi-Fi aligned certification पे पकड़े गए है Samsung Galaxy F14 Samsung Galaxy M14 Samsung Galaxy A05 Samsung Galaxy A05S यह सारे smart phones Wi-Fi certification पे पकड़े गए है और यह बहुत ही जल्दे launch होंगे यार और अगर आप Samsung के phones का अंतिजार कर रहे हो तो जरूर करो यार वैसे यार Samsung का बात निकली किया है तो आपका भाई आपको करोडों साल पहले बोल दिया था Samsung Galaxy M34 5G launch हो है ना देखना F34 5G ली आएगा देखलो यार F34 5G आने बाला है और यार M34 5G ही है बस F लगा कर Samsung Wapos से launch कर रहा है ऐसा मेरे को लगता है कि OnePlus Open launch होने से पहले Oppo अपने Oppo Find N3 Fold को launch कर देगा अब देखो हैर मैं आपको कई बार पता चुका हूँ OnePlus का जो foldable phone है वो अगस्त के end में होगा जा तक उसका event मेरे को ठीक से याद है तो तो यार उससे पहले ही Oppo T's करना चालू कर देगा वो अपने Oppo Find N3 को launch करेंगे और OnePlus का जो foldable phone है उसी का rebranded version होगा Oppo Find N3 Fold Lava के तरफ से काफी अच्छे information हैं Lava बहुत ही जल AIoT products को भी बहुत ही seriously लेगा और बहुत ही अच्छे तरीके से बहुत ही varieties के AIoT products को launch करेंगा जैसे कि TWS, Neckband, Smartwatches, Smartring और भी बहुत सारी अच्छे चीचीज़े वैसे यार Smartring का बात निकल रहा है तो एक तरफ Samsung अपने Smartring को बनाई रहा है सब लोग तो कहा है थे कि Impact event में unveil करेगा, announce करेगा लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं लेकिन करेगा जरू, Samsung बना रहा है फिर उसके बाद पता चला कि भाई बोट वालों ने तो announce कर दिया कि वो अपने Smartring को निकाल रहे हैं और यार आप लोग यखिन निकरो के noise वालों ने अपने Smartring को launch कर दिये देख लो यार, सारे details स्क्रीन पर है मानना पड़ेगा भाई, कितने तेज रही ब्रैंड OnePlus एक तम Advanced Level के VCE Liquid Cooling Technology के उपर काम कर रहा है वो बहुत ही जल उसको unveil करेगा कल पर जो जैसे कुछ इंट्रोमेशन आएंगे मैं आपको अपडेट करूँगा और ये बहुत ही बेस्ट, सबसे बेस्ट VCE Liquid Cooling Technology है Poco के Pop Birds 29 जुलाई को इंडिया में launch हो जाएंगे, क्या ये अकेले launch होंगे, या फिर इसके साथ Poco M6 Pro 5G भी launch होगा जल्दी मैं आपको बताऊंगा मिलते हैं अगले विसोर्ड में अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर से करिएगा मेरी मैनत अथी लगी तो चैनल को सस्क्राइब भी जरूर से करिएगा और हो सके तो यार इस वीडियो को अपने किसी दोस्त के साथ शेर भी कर देना यार और हम इस सब तक ख्यालो को खुसराओ जया हिंद बंदे मातरम